अदरक को नमक में डालकर भूनने के फ़ायदे जानकर आप हैरान रह जाओगे और हमेशा अपने घर पर आप इसे बनाकर ही रखोगे। इसके लिए कढ़ाई में पहले आपको नमक को थोड़ा गर्म कर लेना है, फिर इसमें अदरक डालना है। ये मैंने लगभग 150 ग्राम अदरक लिया है, इसे धोकर बहुत ही अच्छे से साफ़ कपड़े से मैंने पोंछ कर डाला है इसमें, जिससे कि इसके ऊपर पानी ना रहे। अब इसे हम भूनेंगे लगातार मिक्स करते हुए इस तरीके से। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे, लगभग आठ से दस मिनट के लिए भून लेंगे अदरक को। अदरक को भूनने के बाद ये मैं इसे निकाल ले रही हूँ नमक में से और नमक को मैं ठंडा करके कंटेनर में फिल करके रख लूँगी। तो ये बेकिंग में भी काम आ जाएगा और जैसे बाद में मुझे ये अदरक की रेसिपी बनानी होगी तब मैं फिर से इसमें अदरक को भून सकती हूँ। अदरक को हम पहले धो लेंगे बहुत ही अच्छे से। धोने के बाद अब इसे एक साफ़ कपड़े से पहले पोंछ लेंगे और साथ में इसका छिलका भी हमें हटाना है, तो मैं स्पून से इनका छिलका हटाऊंगी या फिर नाइफ़ से भी आप हटा सकते हैं। छीलने के बाद मैंने इन्हें छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, जिससे कि इन्हें पीसने में आसानी रहती है। तो ये ग्राइंडिंग जार ले लिया मैंने, इसमें डालकर मैं पीस लूँगी। अगर ज़रूरत लगे तो आप इसमें थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं पीसते टाइम पर। मैंने लगभग दो चम्मच इसमें पानी ऐड किया था, क्योंकि सूखा सूखा मिक्सचर था, हल्के मोटे मोटे पीसेस रह रहे थे, तो मैंने दो चम्मच पानी ऐड करके फिर पीसा। पैन में एक छोटी चम्मच घी डाला है मैंने और इसे पैन में इस तरीके से मैं फैला दूँगी और ये जो अदरक पीस कर रखा है उसको भी इसमें ऐड करेंगे और हल्का सा मिक्स करूँगी मैं अदरक को। अदरक पैन में चिपके ना, इसीलिए मैंने पहले से ही इसमें घी डाल दिया था। और ऐड कर रही हूँ इसमें मैं 250 ग्राम गुड़, जिसे मैंने पीसेस में कट कर लिया है। 150 ग्राम अदरक अदरक में मैंने 250 ग्राम गुड़ ऐड किया है। घर में किसी को भी सर्दी जुकाम या खांसी हो जाए ना, तो ये नुस्खा आपके बहुत ही काम आने वाला है। और गुड़ और अदरक तो बहुत ही फ़ायदा करते हैं। सर्दियों का मौसम भी अब शुरू ही हो गया है। सर्दी जुकाम खांसी अगर किसी को हो रखे हैं, नहीं भी हो रखे हैं ना, तब भी आप ये कैंडी किसी को दे सकते हैं, जिससे कि आ, सभी की इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है और सर्दी जुकाम ये होने ही नहीं देगी। तो जैसे ही ये गुड़ हमारा मेल्ट हो जाएगा ना, उसके बाद इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, जिससे कि कैंडी का स्वाद दो गुना बढ़ जाता है। इसके लिए हमें डालना है काला नमक एक छोटी चम्मच, या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ऐड करें। एक चम्मच ही डाल दूंगी मैं इसमें हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर भी सर्दी खांसी जुकाम में बहुत ही फ़ायदा करता है। ए आधा छोटी चम्मच लगभग डालूंगी काली मिर्च। एक चम्मच डाल डाल रही हूँ मैं इसमें चाट मसाला। आप चाहें तो बिना चाट मसाले की बना सकते हैं, लेकिन इससे स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। एक चम्मच डाला है भुने हुए जीरे का पाउडर। अब अच्छे से मिक्स करेंगे और लगभग चार से पाँच मिनट तक इस मिक्सचर को पकाएंगे लो मीडियम फ्लेम पर।
चार से पाँच मिनट पकाने के बाद इस मिक्सचर को चेक करने के लिए ये मैंने कटोरी में ठंडा पानी ले लिया है और इसमें थोड़ा सा मिक्सचर डाला है और मिक्सचर को भी लगातार मिक्स करते रहेंगे जिससे कि ये जले ना नीचे से। और जब आप इस पानी में से मिक्सचर को निकालेंगे तो ये इस तरीके से सॉफ्ट होना चाहिए। जब आप हाथ से प्रेस कर रहे हैं तो ईजिली प्रेस हो। इसका मतलब ये मिक्सचर अच्छे तरह से पक चुका है तो गैस को आप ऑफ़ कर दें, इससे ज़्यादा ना पकाएँ और इसे तुरंत ही निकाल लें एक अलग प्लेट में। और प्लेट में पहले थोड़ा सा घी लगा लें कि ये ज़्यादा ना चिपके प्लेट में। मिक्सचर को पहले हम थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे, मतलब इतना ठंडा करेंगे कि हम इसे हाथ से छू सकें, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया तो इसकी कैंडी बनाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो जब ये हल्का गर्म मिक्सचर होगा ना, तभी कैंडी बनाना हमें शुरू करना है। और बीच-बीच में मैंने इस मिक्सचर को मिक्स किया कि ऐसा भी ना हो कि ऊपर से ठंडा हो जाए और अंदर से गर्म ही रहे। कैंडी बनाने से पहले हाथ पर इस तरीके से घी लगा लेंगे जिससे कि मिक्सचर हाथ से ना चिपके और थोड़ा-थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे इस तरीके से और दोनों हथेलियों से घुमाते हुए इसकी गोल गोल कैंडी बनाएंगे। और बहुत ही जल्दी जल्दी करना होता है हमें ये प्रोसेस। और ये शुगर पाउडर ले लिया है मैंने इस कैंडी को कोट करने के लिए। और इन्हें एक प्लेट में ना दूर दूर आपको रखना है, क्योंकि गरम-गरम कैंडी रहती है ना तो वो आपस में चिपक जाती हैं। तो एक प्लेट में इन्हें आप दूर दूर रखें बनाने के बाद। ये अदरक और गुड़ की कैंडी इतनी टेस्टी लगती हैं कि आपके घर पर कोई इसे खाने से मना नहीं करने वाला है और इसके फ़ायदे भी इतने हैं, बच्चे भी इसे पसंद करेंगे। अगर उन्हें भी सर्दी जुकाम या खांसी कभी हो तो आप ये कैंडी बच्चों को भी खिला सकते हैं। बच्चों के लिए आप थोड़ी छोटी-छोटी साइज़ में बनाएं कैंडी को। बहुत ही टेस्टी कैंडी बनी थी, इसमें चाट मसाला डाल दिया ना, उससे स्वाद और भी बढ़ गया। तो ये मैं एयर टाइट कंटेनर में फिल करके रख लूँगी और ये साल भर तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं। और आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye bye.